हेलो एवरीवन, Kaise hain aap sab? I hope कि आप सब अच्छे हैं। आज हम आपको बताएंगे कि गांव में chawal ki roti kaise बनाई जाती है, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो इस chawal ki roti के साथ खाने के लिए हमने बैंगन का भरता भी बना लिया है। तो बैंगन को हमने गैस पे पका लिया, अब टमाटर को भी पका लिया। तो एक बैंगन और दो टमाटर हमने पकाया है, क्योंकि हम दो लोग हैं तो दो लोगों के लिए इतना काफ़ी है। तो बैंगन को पकाने के बाद हम इसका छिलका ये जला हुआ उतार लेंगे और टमाटर का भी छिलका उतार लेंगे। आग पर पके हुए बैंगन और टमाटर का चोखा बहुत ही टेस्टी लगता है और सौंधा सौंधा लगता है। आप ऐसे ही बनाया करें तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो हमने बैंगन को छील लिया है, ऐसे ही हम टमाटर को भी छील लेंगे। अब टमाटर भी छिल गया, देखिए कितना अच्छा छिल गया है। अब हम दो मिर्ची लेंगे, मिर्ची को हम बारीक बारीक काट लेंगे या फिर मिर्ची को भी आप आग पे पका सकते हैं। तो मिर्ची को हमने बारीक काट लिया है। अब मिर्ची के साथ ही हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और मिर्ची और नमक को एक साथ ऐसे मसल लेंगे। मसलने से मिर्ची का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। गांव में तो ज़्यादातर लोग मक्की की रोटी या फिर chawal ki roti मिर्ची की चटनी के साथ ही खाते हैं, तो ऐसे ही चटनी बनता है। अब हम थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देंगे। तो हमने एक टीस्पून सरसों का तेल डाला है, ये हमारे घर का तेल है। अब बैंगन और टमाटर को हम अच्छे से मसल लेंगे। तो लीजिए हमारा बैंगन टमाटर का चोखा तैयार हो गया। अब चलते हैं हम chawal ki roti बनाने। आप में से किन लोगों को बैंगन का चोखा ऐसे बना हुआ पसंद आता है, हमें comment करके ज़रूर बताएं। अब हम एक परात लेंगे, परात में दो कप चावल का आटा छान लेंगे। अब हमने उबलता हुआ पानी लिया है और इससे हम चावल के आटे को लगा लेंगे, यानी कि गूँथ लेंगे। तो पानी हमारा गर्म है तो इसलिए हम चम्मच से इसको पहले मिला देंगे और जब अच्छे से मिक्स हो जाए तब हाथों से इसे हम गूँथ लेंगे। और जाहिर सी बात है, आटा गूँथने के पहले हम हाथ को अच्छे से धो लेंगे, तभी हम आटा गूँथेंगे। Chawal ki roti खाना किनको किनको पसंद है ये हमें comment करके ज़रूर बताएं। और कहाँ कहाँ से आप लोग देख रहे हैं, किस किस देश से, किस किस शहर से आप लोग देख रहे हैं, तो हमें फटाफट comment करके बताएं। तो लीजिए, बातों बातों में हमारा आटा गूँथ कर तैयार हो चुका है। अब इसे हम ढककर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि आटा फूल जाए। और हाँ, गर्म पानी से आटे को इसलिए गूँथते हैं कि आटे में लचक बनी रहे और बेलते हुए रोटी फटे नहीं। लीजिए, बातों ही बातों में हमने आटे को गूँथ लिया है। अब इसे ढककर आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं। आधे घंटे के बाद हम इसे चेक करेंगे और एक बड़ा लोइया आटे में से निकाल लेंगे और इसे अलग से फिर से गूँथेंगे। तो हथेली की सहायता इसी से एक मिनट तक अच्छे से गूँथ लेंगे। तो देखिए कितना हम अच्छे से गूँथ रहे हैं, इसी प्रकार से गूँथना है, यानी कि मसल मसल के इसको गूँथना है, तभी रोटी हमारा अच्छा बनेगा। गांव में रोटी ऐसे ही बनाई जाती है, तभी चावल के आटे का टेस्ट अच्छा आता है। आटे को हम जितना मसलेंगे उतना ही आटा चिकना होगा और उसमें लचक बढ़ेगी। तो देखिए गूँथते गूँथते हम इसको गोल बना लेंगे और हाथ पे पानी लगाकर इसे हम थपकाते हुए बड़ा रोटी का रूप दे देंगे। तो देखिए कैसे हम कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही आप करेंगे। अगर साइड साइड से फटता है तो इसे उंगली की सहायता से चिकना करते जाएंगे। अगर आप रोटी को हाथ पर ऐसे नहीं बेल सकते हैं तो आप दो पॉलीथीन का सीट ले लीजिए और उसके बीच में गोला रख कर हाथ से प्रेस कर कर के बढ़ा लीजिए। तो इधर हमने गैस पे तवा गरम होने के लिए पहले से रखा था। रोटी भी हमारा बेलकर तैयार हो चुका है। अब इसे हम तवे पर डाल देंगे और एक और सिक जाने के बाद हम पलट लेंगे। दूसरी तरफ सिक जाए तो फिर से हम इसे पलट लेंगे। कुछ इस तरह से इसका कलर आना चाहिए और इसे हम एक टॉवेल के सहायता से दबा दबा कर फुला लेंगे। आप चाहें तो गैस पे भी इसे फुला सकते हैं, लेकिन इसे हल्के हाथों से दबाएंगे। तो देखिए हल्का हल्का ही इसमें विजिबल नहीं हो रहा है, लेकिन हमारा रोटी जो है फूल रहा है। तो देखिए ये दबाने पे पता चल रहा है ना, ये फूल रहा है। तो देखिए रोटी हमारी फूल चुकी है, इसे हम उतार कर दिखाते हैं। इसका देखिए कलर कितना अच्छा आया है और ये कुरकुरा लगता है।
ऐसे ही हम दूसरी रोटी भी सेकेंगे।
तो रोटी को हम एक साइड से हल्का सेकेंगे और दूसरी साइड से ज़्यादा सेकेंगे। तो कुछ इस तरह से हो जाना चाहिए ब्राउन ब्राउन चकत्ता। फिर इसे उठाकर हम पलट कर गैस पे रख देंगे। तो देखिए ये भी कितने अच्छे से फूलने लगा है। ऐसे ही हम सारी रोटियां सेक लेंगे। देखिए सेकते सेकते रोटी थोड़ी थोड़ी जली हुई दिख रही है, लेकिन घबराने की बात नहीं है, ये रोटी बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए सारी रोटियां सीख गई हैं तो हम थाली भी लगा लेते हैं। तो रोटी हमने रखा और उसके साथ बैंगन का चोखा रखा और देखिए कितना अच्छा परत निकल रहा है, यानी कि रोटी अच्छे से फूल गई थी।
आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें comment करके ज़रूर बताएं और पसंद आने पर इसे लाइक भी कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.